Hello my dear friends, आप सभी का हमारे चैनल current study पर स्वागत है। दोस्तों, polytechnic entrance exam से जुड़ी आपके लिए महत्वपूर्ण खबर है। कब से आवेदन प्रक्रिया शुरू होगी, कब तक पेपर आपका होगा, सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के माध्यम से डिटेल में आपको देने वाले हैं, चूँकि अपडेट आपके लिए ये चीज़ें आपके लिए आ चुका है। जैसा कि स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि polytechnic प्रवेश परीक्षा कल से शुरू हो सकती है आवेदन प्रक्रिया। चलिए इसके बारे में डिटेल में आपको बताना चाहेंगे। तो पहली बार आप चैनल पर हैं, आप polytechnic एंट्रेंस से जुड़ी या फिर डिप्लोमा से संबंधित सभी जानकारी चाहते हैं तो चैनल ये डिप्लोमा पर आधारित है, इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करिएगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर बताया गया है आपको कि polytechnic प्रवेश परीक्षा जो आपकी होने वाली है 2022 की, इसके लिए आवेदन प्रक्रिया आपकी 15 फरवरी से शुरू हो सकती है, अर्थात आज की डेट से, जबकि परीक्षा 6 जून से प्रारंभ हो सकती है। मतलब अभी ये डेट फाइनल नहीं है, मतलब प्रस्तावित डेट है। आप आज से ये 15 फरवरी से आपकी आवेदन प्रक्रिया शुरू होगी, या हो सकता है कि आज से शुरू हो जाए वीडियो अपलोड होने के बाद, या फिर आज से आज की अपलोड होगी तो 15 फरवरी से आपकी शुरू हो सकती है। दूसरा हमने आपको बताया 6 जून से आपकी परीक्षा हो सकती है इस polytechnic entrance exam का। दूसरा यहाँ पर आपको बताया गया कि संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद जो है वो प्रवेश परीक्षा काउंसलिंग और आवेदन की प्रक्रिया की संभावित तिथियां जारी की है, हालांकि अभी अंतिम निर्णय नहीं लिया गया है। संभावित तिथियां एन आई ओ मतलब आप देख सकते हैं एन आई सी को भेजी गई है, जिस पर अनुमोदन होना बाकी है। अर्थात polytechnic जो आपका होता है entrance exam, ये एन आई सी के अंतर्गत ही देखा जाता है, तो अभी उधर से फाइनल नहीं आया, लेकिन अनुमोदन अभी बाकी है एन आई सी का। जारी संभावित समय सारणी के अनुसार आप सभी को बताया गया कि प्रवेश प्रक्रिया आपकी 15 फरवरी शुरू हो सकती है और आवेदन के लिए आप सभी को पता है वो जो official website आपको पता है W W dot jeecup dot N I C dot in, इस official website से आपको आवेदन करना होगा। जब आवेदन आएगा दोस्तों मैं आपको उसके लिए वीडियो क्रिएट करके आपको बताऊंगा। यहाँ पर इंपॉर्टेंट यहाँ पर यह है कि आपको बताया गया है कि इसके लिए आवेदन की अंतिम तिथि 17 अप्रैल है और जबकि छात्र 18 अप्रैल से 22 अप्रैल तक आवेदन पत्र में सुधार कर सकेंगे, अर्थात कोई मिस्टेक हो जाएगा तो उसमें आप सुधार कर पाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट ये आपको बताया गया दोस्तों कि प्रवेश परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र 29 मई से ऑनलाइन हो जाएंगे, अर्थात ऑनलाइन आपको जारी किए जाएंगे 29 मई से। और प्रवेश परीक्षा की संभावित तिथियां जो आपकी रखी गई है अभी वो 6 जून से 9 जून के मध्य होगी, जो कि इंपॉर्टेंट है आपको जानना। अर्थात आपका एग्जाम जो अभी प्रस्तावित डेट रखा गया है वो आपका 6 जून से 9 जून के मध्य है। ओके, तो इसमें ग्रुप ए के स्टूडेंट या E one E two group के जो आप फॉर्म अप्लाई करेंगे, आपको पता होगा कि ग्रुप ए से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ग्रुप ई वन या ई टू से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जबकि आपको पता है कि 10 जून को जो पेपर होगा, जो मतलब रखा गया है डेट एक प्रस्तावित, उसमें जो group B C D E F G H I ये सभी ग्रुप के स्टूडेंट, इन सभी का एग्जाम 10 जून को प्रस्तावित किया गया है। ठीक है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं 10 जून को। एक पॉइंट ये भी कहा गया दोस्त कि प्रवेश परीक्षा होगी और 11 से 12 जून को आरक्षित रखा जाएगा।
एक यहाँ पर यह है दोस्तों कि 15 जून तक प्रश्न उत्तर विकल्प और उत्तर कुंजी मिलान के लिए आपत्तियाँ ली जाएँगी और 17 जून को परिणाम जारी किया जाएगा। अर्थात आपका एग्जाम 10 जून तक ये फाइनली करेंगे और आपको 17 जून तक ये आपका रिजल्ट भी जारी करेंगे, ऐसा कहा गया। काउंसलिंग और आवेदन प्रक्रिया आपकी 20 जून से 15 अगस्त तक हो सकती है, अर्थात जून से लेकर आपके अगस्त तक ये काउंसलिंग प्रोसेस चलेगा। और शैक्षणिक सत्र की बात करें, जो आपका सेमेस्टर चलेगा, शैक्षणिक सत्र स्टार्ट होगा, वो आपका अगस्त से प्रारंभ करने की योजना है। एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि इससे आप समझ सकते हैं कि जिस प्रकार से इन्होंने कहा है संभावित तिथि, ये किस पर डिपेंडेंट है, इन्होंने इस बात को भी यहाँ पर मेंशन किया। इस बार सत्र समय से शुरू करने की योजना। देखिए बात यहाँ पर यह है दोस्तों, ये किस पर डिपेंड है या किसको यहाँ पर वेट कर रहे हैं कि उनका मतलब फाइनली चीज़ें आए तो हम भी अपनी चीज़ों को यहाँ पर मेंशन करें। तो इन्होंने बताया कि कोरोना की वजह से दो वर्षों से सत्र लेट हो मतलब शुरू हुआ है, इसी वजह से यहाँ पर प्रवेश परीक्षा से लेकर काउंसलिंग प्रक्रिया लेट हुई है और इस बार विभाग ने नया सत्र शुरू समय पर शुरू करने की योजना में है और दो वर्ष बाद जून में समय से समय से प्रवेश परीक्षा कराने की योजना है। अभी तिथियां प्रस्तावित हैं, अर्थात ये फाइनल नहीं है लेकिन प्रस्तावित है कि इसी तिथि को कराना है। बोर्ड परीक्षाओं की संभावित तिथियां, अब देखिए यहाँ पर बोर्ड जो है किस पे डिपेंडेंट है, तो इन ये वेट कर रहे हैं कि जेई, यहाँ पर आप देख सकते हैं बोर्ड परीक्षाओं की संभावित तिथि पर हैं, ठीक है। बोर्ड की परीक्षा टेंथ ट्वेल्थ वाली पर ये स्टूडेंट पर डिपेंडेंट है कि ये बोर्ड कब अपना जारी करेगा। साथ में जो जेई की पेपर होते हैं, ठीक है, उन सभी पेपर के लिए जेई की तिथियों के परीक्षण कर एनआईसी द्वारा शेड्यूल पर हामी भरने इसे अंतिम रूप से निर्णय या अंतिम रूप दे दिया जाएगा। फाइनली अभी यहाँ पर बोर्ड के परीक्षा का संभावित तिथि जो आएगी उस पर और जेई का जो आपका एंट्रेंस एग्जाम होता है उसके फाइनली निर्णय के बाद ही एनआईसी का जो शेड्यूल आएगा उसके बाद ही हामी भर पाएंगे कि आपका जो एग्जाम डेट अभी प्रस्तावित रखा गया है उसमें कराया जाएगा। लेकिन अभी के लिए इन्फॉर्मेशन यही होनी चाहिए कि आपका जो संभावित डेट है वो आपका पंद्रह फरवरी से आवेदन की बात की गई है और जून में आपको यह बता दिया गया कि छः से नौ जून के बीच आपकी परीक्षाएं प्रस्तावित हैं। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको समझ में आ चुका होगा कि क्या क्या बातें यहाँ पर हुई दोस्त, कि आपका फॉर्म कब से हो रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको पढ़ाई करना है, चूँकि अभी फरवरी, मार्च, अप्रैल अभी आपके पास तीन से चार महीने अच्छे से आपके पास समय है, तो इसको आप यूटिलाइज करिए और पढ़ाई पर फोकस करते हुए एंट्रेंस एग्जाम को फाइट करिए। चूँकि 2022 में जो ये आपका डिप्लोमा होगा इसमें आप जब एंट्रेंस करेंगे तो आपका काउंसलिंग प्रोसेस के बाद अगस्त में कहीं आपका एडमिशन होगा। तो अभी ये दो तीन महीने आप स्टडी कर लेंगे तो आपका आसानी से हो जाएगा, चूँकि टाइमिंग आपके पास बहुत है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा। धन्यवाद।